नमस्कार, मैं Prahlad Kumar Meena, associate professor, political science, BSR government arts college Alwar. इस ई क्लास में आप सभी का स्वागत है। यह video BA part first, paper first व honours part first, paper third के लिए तैयार किया गया है। हम इससे पहले के वीडियो में राजनीतिक विचारधाराओं के संदर्भ में चर्चा कर रहे थे। जो पहली विचारधारा उदारवादी विचारधारा है, उसके अर्थ और उदय के कारणों को इससे पहले के वीडियो में समझा। इस वीडियो में हम उदारवादी विचारधारा की प्रमुख मान्यताएँ या सिद्धांतों के बारे में चर्चा करेंगे। किसी भी विचार का जन्म किसी पूर्ववर्ती विचार के कमियों को मिटाने या उनके कारण नए विचारों का जन्म होता है और उदारवादी विचारधारा का जन्म भी इसी क्रम में माना गया है। उदारवादी विचारधारा का जो जन्म स्थल है कहा जा सकता है वो इंग्लैंड माना गया है, इंग्लैंड में हुआ है और इसके जो जनक हैं वो जॉन लॉक को माना गया है। उदय के कारणों का जो हमने पिछले वीडियो में अध्ययन किया उसको एक बार पुनः पॉइंट वाइज चर्चा कर लेते हैं। पहला जो उदारवादी विचारधारा के उदय के कारण हैं उनमें पहला कारण था औद्योगिक क्रांति व पूंजीपति वर्ग का उदय, दूसरा है नवजागरण, तीसरा धर्म सुधार और चौथा है निरंकुशतावादी शासन के विरुद्ध प्रतिक्रिया। अब इसकी प्रमुख मान्यताएँ, उदारवादी विचारधारा की प्रमुख मान्यताएँ और सिद्धांत क्या हैं, इस संदर्भ में हम इस वीडियो के माध्यम से चर्चा करेंगे। उदारवाद का मूल मंत्र व्यक्ति व्यक्ति की स्वतंत्रता है, यानी कि व्यक्ति की स्वतंत्रता पर इनका सबसे ज़्यादा जोर है उदारवादी विचारधारा का, और व्यक्ति को वो साध्य मानते हैं। राज्य व अन्य सामाजिक, आर्थिक या राजनीतिक संगठनों को या संस्थाओं को वो केवल साधन मानते हैं। इसलिए इनका मूल मंत्र व्यक्तिक स्वतंत्रता है तथा वह एक ऐसी सामाजिक व्यवस्था का प्रतिपादन करता है जिसमें व्यक्ति को किसी अन्य सत्ता के अधीन पंगु होकर जीवन व्यतीत न करना पड़े। उसकी मूल्य मान्यता के मान्यता के परिप्रेक्ष्य में इस इस विचारधारा के मूल सिद्धांतों को निम्न प्रकार से बताया जा सकता है।
पहला जो इनका, इनकी मान्यता है या सिद्धांत है उदारवादी विचारधारा की, वो है मनुष्य के विवेक में आस्था। इनको मनुष्य के बुद्धि में गहरा विश्वास है। उदारवाद की सबसे महत्वपूर्ण मान्यता मनुष्य के विवेक में आस्था या विश्वास है। मध्य युग में समाज की जो दशा थी, उसमें जीवन के सभी क्षेत्रों में व्यक्ति पर बाह्य नियंत्रण था, जैसे धार्मिक क्षेत्र में चर्च का, राजनीतिक क्षेत्र में निरंकुश राजतंत्र का, सामाजिक क्षेत्र में अनेक रूढ़ियों का, जिनसे बाहर सोचने का व्यक्ति को कोई अधिकार नहीं था। ऐसी स्थिति में व्यक्ति की आत्मा व विवेक कुंठित होता है, जिससे व्यक्ति व समाज का अहित होता है। उदारवाद की मनुष्य के विवेक में आस्था के मूल में स्वतंत्र चिंतन की वह भावना है, इसका सूत्रपात नवजागरण के परिणाम स्वरूप हुआ था, जिसके परिणाम स्वरूप अनेक विचारकों ने शास्त्रों के अंधानुकरण को छोड़कर बुद्धि के सहारे सोचना प्रारंभ किया। जॉन लॉक ने यह प्रतिपाद प्रतिपादन किया कि संसार का सच्चा ज्ञान इंद्रियों के माध्यम से प्राप्त हुआ ज्ञान ही हो सकता है, तथा जिसका अर्थ यह है कि मनुष्य को कोई निष्कर्ष निकालने के लिए जगत का निरीक्षण व परीक्षण करना चाहिए। थॉमस पेन ने तो समस्त रूढ़ियों को चुनौती देते हुए कहा कहा कि मेरा अपना मन ही मेरा चर्च है। यानी कि जो चर्च का और राज राजतंत्रीय शासन व्यवस्था का जो निरंकुशवादी रूप था, उनके विरुद्ध उनका थॉमस पेन का कहना है कि मेरा अपना मन ही मेरा चर्च है। चर्च की जो रूढ़ियाँ थी, अंधविश्वास थे या जो पोप के निरंकुशतावादी जो कार्य थे, उनका उन्होंने विरोध किया। इस प्रकार मनुष्य के विवेक में विश्वास व बुद्धिवादी उदारवादी विचारधारा का सार है। जो पहला, पहली मान्यता या पहला जो सिद्धांत है उदारवादी राजनीतिक विचारधारा का, वो है मनुष्य के विवेक में आस्था। दूसरा जो सिद्धांत या मान्यता उदारवादी विचारधारा की है, वो है ऐतिहासिक अतीत व परंपराओं का विरोध। उदारवाद का उदय प्राचीन युग से चली आ रही मध्ययुगीन सामाजिक व्यवस्था, राज्य व चर्च की मनमानी निरंकुश सत्ता के विरुद्ध प्रतिक्रिया के रूप में हुआ है। अतः उदारवाद का विश्वास रहा है कि यदि प्रगति व विकास के लिए इतिहास व परंपराओं का विरोध किया जाना आवश्यक हो तो उनके विरुद्ध विद्रोह अवश्य किया जाना चाहिए। इंग्लैंड की उपयोगितावादी उदारवादियों ने उपयोगिता के नाम पर पहले से चली आ रही व्यवस्था और परंपराओं का खंडन किया और इसी तरह फ्रांस में क्रांतिकारियों द्वारा फ्रांस में पुरानी व्यवस्था को उखाड़ फेंकने के लिए जो क्रांति की, उसके मूल में यही भावना विद्यमान थी। यानी कि ऐतिहासिक अतीत व परंपराओं का विरोध, जो इतिहास की रूढ़ियाँ और परंपराएँ थी, उनका विरोध करना इस राजनीतिक विचारधारा या उदारवादी विचारधारा का सिद्धांत या मान्यता है। तीसरी जो मान्यता या सिद्धांत है, वो है मानवीय स्वतंत्रता की धारणा में विश्वास। चूँकि मध्ययुग मध्ययुग में निरंकुश राजतंत्र का और निरंकुश चर्च का के अधीन मनुष्य को कोई स्वतंत्रता और अधिकार प्राप्त नहीं थे, इसलिए इस विचारधारा में जो कि मध्ययुग के परंपराओं का विरोध के स्वरूप हुआ, उनका जो तीसरी मान्यता बनी वो है मानवीय स्वतंत्रता की धारणा में विश्वास। उदारवादी विचारधारा के अनुसार मनुष्य जन्म से ही स्वतंत्र उत्पन्न होता है और स्वतंत्रता उसका प्राकृतिक व जन्मसिद्ध अधिकार है। स्वतंत्रता का तात्पर्य है कि व्यक्ति के ऊपर किसी स्वेच्छाचारी सत्ता का नियंत्रण नहीं हो और ऐसा वातावरण हो कि वह अपने विवेक के अनुसार आचरण कर सके। लास्की के शब्दों में स्वतंत्रता के साथ इसका प्रत्यक्ष संबंध है, क्योंकि इसका जन्म ही समाज के किसी वर्ग द्वारा जन्म अथवा धर्म के आधार पर प्राप्त विशेषाधिकारों के विरोध में हुआ था। चौथी जो मान्यता या सिद्धांत उदारवादी विचारधारा का है वो है व्यक्ति साध्य, समाज व राज्य उसके साधन हैं। उदारवादियों ने व्यक्ति को साध्य माना है और उस साध्य को के कल्याण हेतु समाज व राज्य को राज्य को साधन माना है। उदारवादियों का मूल आधार व्यक्ति है और वह व्यक्ति को साध्य मानकर ही आगे बढ़ते हैं। उनके अनुसार व्यक्ति का भौतिक, बौद्धिक और आध्यात्मिक कल्याण उसकी रचनात्मक शक्तियों का विकास ही सबसे महत्वपूर्ण चीज़ है। समाज व राज्य तो साधन मात्र हैं और उनका महत्व उसी सीमा तक है जहाँ तक वे इस लक्ष्य की पूर्ति में सहायक होते हैं। और यदि समाज व राज्य अपना उद्देश्य पूरा नहीं करते हैं तो उनके अस्तित्व का कोई औचित्य नहीं रहता है।
ये चौथी मान्यता या चौथा सिद्धांत है कि व्यक्ति साध्य है। समाज व राज्य रूपी संगठन या उसके उस साध्य को उसके कल्याण हेतु, व्यक्ति के कल्याण हेतु उसके साधन मात्र हैं। पांचवा जो सिद्धांत या मान्यता है वह समाज व राज्य कृत्रिम संगठन हैं। उदारवादी विचारधारा के विचारक समाज व राज्य को कृत्रिम संगठन मानते हैं। उदारवादी समाज व राज्य को प्राकृतिक नहीं वरन कृत्रिम मानते हैं और उनका विचार है कि इनका निर्माण व्यक्तियों द्वारा अपने कुछ विशेष आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए किया है और वह अपनी सुविधा व आवश्यकता अनुसार इनमें परिवर्तन व संशोधन भी कर सकते हैं। व्यक्तियों का जीवन ही समाज व राज्य का जीवन होता है तथा उनका कल्याण ही समाज व राज्य का कल्याण होता है। सामान्य हित या सामान्य हित का अर्थ ऐसा नहीं हो सकता जो व्यक्तियों के हित से अलग व श्रेष्ठ हो। इस तरह से उदारवादियों ने व्यक्ति को हित को आधार मानकर ही सामान्य हित की परिकल्पना की है। पांचवी मान्यता व्यक्ति के हितों को सर्वोपरि मानते हुए समाज व राज्य को कृत्रिम संगठन माना है। छठी जो मान्यता या सिद्धांत उदारवादी विचारधारा की है, वह है व्यक्ति के अधिकारों के प्राकृतिक रूप की मान्यता में विश्वास। क्योंकि जॉन लॉक मानव के प्राकृतिक अधिकारों की बात अपने विचारों में करते हैं, इसलिए और जॉन लॉक उदारवादी विचारधारा के जनक माने जाते हैं, इसलिए जो छठी मान्यता या सिद्धांत उदारवादी विचारधारा का है वह है व्यक्ति के अधिकारों के प्राकृतिक रूप की मान्यता में विश्वास। उदारवादियों का विश्वास है कि व्यक्ति के कुछ जन्मजात और अलंग अनुल्लंघनीय अधिकार हैं, जिन्हें प्राकृतिक अधिकार कहा जाता है, तथा उनका उल्लंघन करने का अधिकार समाज व राज्य को नहीं है। इसी आधार पर जॉन लॉक ने यह प्रतिपादित किया था कि जीवन, संपत्ति व स्वतंत्रता व्यक्ति के कुछ प्राकृतिक अधिकार हैं जो समाज व राज्य के पूर्व से ही व्यक्ति को प्राप्त होते हैं तथा इनकी रक्षा के लिए ही समाज व राज्य की उत्पत्ति हुई है। दूसरे शब्दों में, समाज व राज्य व्यक्ति के अधिकारों के सृष्टा नहीं है, वरन व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा के लिए उनका निर्माण किया गया है। छठी जो मान्यता या सिद्धांत है वो है व्यक्ति के प्राकृतिक अधिकारों को मानना। उदारवादी राज्य के पूर्व पूर्व में भी व्यक्ति के जीवन, संपत्ति व स्वतंत्रता के अधिकारों की बात करते हैं, जो प्राकृतिक रूप से हर व्यक्ति को मिले हुए हैं। सातवीं मान्यता या सिद्धांत जो राजनीतिक उदारवादी विचारधारा का है, वो है धर्मनिरपेक्ष राज्य के विचार की मान्यता। उदारवाद धर्मनिरपेक्ष राज्य के आदर्श में विश्वास करता है, जिसके अनुसार राज्य का कोई धर्म नहीं होना चाहिए। राज्य द्वारा सभी नागरिकों को पूर्व धार्मिक, पूर्ण धार्मिक स्वतंत्रता दी जानी चाहिए तथा धर्म के आधार पर कोई भेदभाव नहीं किया जाना चाहिए। मध्यकालीन यूरोप में रोमन कैथोलिक चर्च के निरंकुश धार्मिक आडंबरों व निर्देशों निर्देशों की प्रधानता थी। ऐसी स्थिति में ही धार्मिक सहिष्णुता और स्वतंत्रता की आवाज़ उठी। जॉन लॉक धार्मिक सहिष्णुता का कट्टर समर्थक था। अठारहवीं शताब्दी में फ्रेंच दार्शनिकों ने भी चर्च व राज्य को पृथक करने के लिए आंदोलन किया और इस प्रकार के आंदोलनों के परिणाम स्वरूप फ्रांसीसी क्रांति के बाद फ्रांस व संयुक्त राष्ट्र संयुक्त राज्य अमेरिका में धर्मनिरपेक्ष राज्यों की स्थापना हुई। धर्मनिरपेक्षता आदर्श आदर्श उदारवाद की एक बहुत बड़ी then है। जो महत्वपूर्ण मान्यता या सिद्धांत आज के संदर्भ में भी है, वो है धर्म निरपेक्ष राज्य के विचार की मान्यता उदारवादियों द्वारा दी गई है। वो चर्च के निरंकुश धार्मिक आडंबरों और निर्देशों की प्रधानता को नहीं मानते। वो कहते हैं कि धार्मिक सहिष्णुता और स्वतंत्रता व्यक्ति को प्राप्त होनी चाहिए। जो आठवीं मान्यता या सिद्धांत जो उदारवादी विचारधारा का है, वो है शासकीय निरंकुशता का विरोध व कानून की प्रधानता का प्रतिपादन। उदारवाद अपने स्वभाव से ही शासन की स्वेच्छाचारिता का विरोध करता है, क्योंकि उदारवाद का जन्म इंग्लैंड में निरंकुश राजतंत्र और निरंकुश चर्च के विरोध स्वरूप जन्म हुआ था। इसलिए उदारवाद अपने स्वभाव से ही शासन, चाहे वो धार्मिक धार्मिकता के आधार पर चर्च का हो और चाहे राजनीतिक आधार पर राज्य का हो, वो उनकी स्वेच्छाचारिता का विरोध करता है और इस बात का प्रतिपादन करता है कि शासन में व्यक्ति की नहीं वरन कानून की प्रधानता होनी चाहिए। शासक वर्ग को भी इन कानूनों को मानने के लिए उतना ही बाध्य होना चाहिए जितना कि शासित। और यदि शासक वर्ग मनमानी करता है और जनता के हितों की अनदेखी करता है तो जनता को अत्याचारी शासन के विरुद्ध विद्रोह का अधिकार प्राप्त होना चाहिए। लेकिन उदारवादी, उदारवाद की धारणा है कि विद्रोह में शांतिपूर्ण व वैधानिक साधन ही अपनाए जाना चाहिए। उदारवादियों की मान्यता है कि यदि निरं शासक द्वारा निरंकुशता, निरंकुश शासन किया जाए तो उनके खिलाफ उनको विद्रोह करने का अधिकार प्राप्त हो जाता है। लेकिन उदारवाद की धारणा है कि विद्रोह में शांतिपूर्ण व वैधानिक साधनों को ही उपयोग में लिया जाना चाहिए। सोलह सौ अट्ठारह सौ, सोलह सौ अट्ठासी ईस्वी की गौरवपूर्ण क्रांति, इंग्लैंड की गौरव, गौरवपूर्ण क्रांति, इसका उदाहरण और आदर्श है। नवी जो मान्यता उदारवादी विचारधारा की बताई गई है वो है लोकतंत्रीय शासन प्रणाली का समर्थन। व्यक्ति की स्वतंत्रता की समर्थक विचारधारा होने के कारण उदारवाद स्वभावतः ही लोकतंत्र की समर्थक विचारधारा है। उदारवाद का जन्म चर्च व राजाओं की निरंकुशता के विरुद्ध प्रतिक्रिया स्वरूप ही हुआ है और लोक प्रभुता उदारवाद का मूल तत्व है। वे इस बात पर बल देते हैं कि व्यक्ति के अधिकारों की रक्षा का सर्वोच्च उपाय यही है कि शासन की शक्ति स्वयं जनता के हाथों में हो और किसी व्यक्ति अथवा वर्ग विशेष को स्वेच्छाचारी तरीके से शासन करने का अधिकार नहीं हो। इसी उदारवादी विचारधारा, विचार को अभिव्यक्त करते हुए फ्रांस के मानवीय अधिकारों की घोषणा में कहा गया है कि राष्ट्र ही तत्वतः संपूर्ण प्रभुता का स्रोत है। कोई व्यक्ति अथवा व्यक्तियों का कोई समूह किसी ऐसी सत्ता का अधिकारी नहीं हो सकता जो राष्ट्र से न प्राप्त हो। बैंथम व मिल आदि उपयोगितावादी विचारकों द्वारा लोक प्रभुता का जो समर्थन किया गया है, उसका भी मूल उदारवाद की यही मान्यता है कि व्यक्ति की स्वतंत्रता स्वतंत्रता की रक्षा के लिए लोक प्रभुता पर आधारित लोकतंत्रीय शासन प्रणाली ही उचित शासन प्रणाली है। इंग्लैंड के राजतंत्र के लोकतंत्रीयकरण के में भी उदारवादियों का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा है।
जो नवी मान्यता या नवी जो नवा जो सिद्धांत उदारवादी विचारधारा का है, वो लोकतंत्रीय शासन प्रणाली में विश्वास है या उसका समर्थन करना है। इंग्लैंड में भले ही राजतंत्रीय शासन व्यवस्था हो, लेकिन उसका लोकतांत्रिकरण करने में उदारवादियों का बड़ा महत्वपूर्ण योगदान रहा है और लोकतंत्र की जननी या संसद की जननी इंग्लैंड को ही कहा जाता है। दसवीं जो मान्यता या सिद्धांत उदारवादी विचारधारा का है, वो है राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत का समर्थन। उदारवाद ही, उदारवाद की यह मान्यता है कि अत्याचारी शासन व्यक्ति की स्वतंत्रता के लिए बड़ा हानिकारक है। अतः यदि कोई राष्ट्र अपने को अत्याचारी विदेशी सत्ता से मुक्त, विदेशी अत्याचारी सत्ता से मुक्त, मुक्ति के लिए संघर्ष करता है तो उसे उदारवादी उचित मानते हैं। उदारवाद यह मानकर चलता है कि व्यक्ति की सच्ची स्वतंत्रता तभी रह सकती है जब शासन उसकी सहमति व पसंद का हो। अत्याचारों, अत्याचारी राजतंत्र के स्थान पर राष्ट्रीय सरकार स्थापित करने के लिए फ्रांस के विद्रोह, टर्की के विरुद्ध ग्रीस निवासियों द्वारा किए गए स्वतंत्रता संग्राम व अंग्रेज़ों के विरुद्ध भारतीयों के स्वतंत्रता संग्राम के मूल में यही राष्ट्रीय आत्मनिर्णय का सिद्धांत दिखाई देता है या आत्मनिर्णय का सिद्धांत था। उदारवादियों की जो दसवीं मान्यता या सिद्धांत है, वो है राष्ट्रीय आत्मनिर्णय के सिद्धांत का समर्थन। यानी कि किसी विदेशी सत्ता, अत्याचारी शासन के विरुद्ध जो निरंकुश हो जाता है, उससे मुक्ति के लिए उसको संघर्ष करना है और उसे संघर्ष को उदारवादी उचित मानते हैं। और उदारवाद यह मानकर चलता है कि व्यक्ति की सच्ची स्वतंत्रता तभी रह सकती है जब शासन उसकी पसंद का हो और उसकी सहमति का हो। और इसके उदाहरण भारत के स्वतंत्रता संग्राम में है, फ्रांस के विद्रोह में है, टर्की के विरुद्ध ग्रीस निवासियों का द्वारा किया गया स्वतंत्रता संग्राम है, इत्यादि के द्वारा उनके विचारों का या उनके सिद्धांतों का प्रयोग किया गया है। और अंतिम जो मान्यता या सिद्धांत उदारवादी विचारधारा का वो है वो है अंतर्राष्ट्रीय और विश्व शांति में विश्वास। क्योंकि उदारवादियों, उदारवादी विचारधारा लोकतंत्रीय शासन व्यवस्था का, की समर्थक है। निरंकुशता, चाहे वो धार्मिक हो चाहे राजनीतिक हो, उनका विरोध करने की है, मान्यता है। तो स्वतः ही यह स्वाभाविक है कि वो अंतर्राष्ट्रीय और विश्व शांति में विश्वास करने वाली विचारधारा है। उदारवाद राष्ट्रीय व अंतर्राष्ट्रीय क्षेत्र में राज्य की निरंकुशताओं को स्वीकार नहीं करता और विश्व बंधुत्व के आदर्श का प्रतिपादन करता है। उदारवाद के अनुसार प्रत्येक राष्ट्र को धीरे-धीरे शांतिपूर्ण प्रगति करनी चाहिए और उसे अन्य राष्ट्रों की वैसी ही प्रगति में सहायता भी देनी चाहिए। उदारवाद के अनुसार राष्ट्रीय वैमनस्य की भावना को प्रोत्साहित नहीं किया जाना चाहिए और राज्यों के द्वारा अंतर्राष्ट्रीय नैतिकता तथा सामान्य अंतर्राष्ट्रीय नियमों को स्वीकार कर लिया जाना चाहिए। इस प्रकार ये जो उदारवादियों की मूल मान्यताएँ या सिद्धांत हैं, वो व्यक्ति को साध्य मानकर व्यक्ति को और मानव कल्याण के हितों के लिए जो भी उपयोगी तरीके हैं, वो सारे मान्यताएँ या सिद्धांत उदारवादियों के द्वारा अपनाए गए हैं। उपरोक्त विश्लेषण से यह स्पष्ट है कि स्वतंत्रता, समानता, लोकतंत्रीय शासन का समर्थन, लोक कल्याणकारी राज्य एवं धर्मनिरपेक्ष शासन प्रणाली, प्राकृतिक अधिकारों का समर्थन उदारवाद की मूल्य मान्यताएँ हैं, जो मानव के स्वतः विकास व प्रगति में सहायक सिद्ध होते हैं। इस प्रकार ये इस वीडियो में हमने उदारवादी विचारधारा की मूल्य मान्यताएँ या जो सिद्धांत हैं उनका अध्ययन किया। इस वीडियो में इतना ही। अगले वीडियो में हम उदारवादी विचारधारा की का मूल्यांकन पर चर्चा करेंगे। तब तक के लिए धन्यवाद। घर में रहें, सुरक्षित रहें, अति आवश्यक होने पर ही घर से बाहर निकलें। बाहर जाते समय मास्क का प्रयोग आवश्यक रूप से करें।